नमस्कार, गुड मॉर्निंग, जय हिंद मेरे दोस्तों। जैसे कि आप हमेशा से जानते हैं, जो नए हैं उनके लिए मैं बता दूं, हमेशा ही कुछ न कुछ नए फॉर्म के बारे में बताता हूं जो आप लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो। तो आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए देख सकते हैं, क्योंकि ये आपका बहुत ही ज़रूरी वाला वीडियो है। क्योंकि आप ये वीडियो को अगर नहीं देखेंगे तो आपका एक फॉर्म भरने से छूट सकता है। क्योंकि ये वीडियो मैं उसी के लिए बना रहा हूँ कि आप फॉर्म को भरें, ज़रूर भरें। और इस फॉर्म में क्या लगेंगे, कैसे डॉक्यूमेंट डालना है, मतलब क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे आपको, और किन के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट देना ज़रूरी है, और फ़ोटो कैसा लगेगा, कितना दिन पहले का फ़ोटो होना चाहिए, कितना पैसा लगेगा, जनरल का कितना लगेगा, ओबीसी का कितना लगेगा, एससी का कितना लगेगा, लड़की लोगों का कितना लगेगा। इन लोगों के लिए मैं वीडियो ये बना रहा हूँ जो आप लोगों के लिए बहुत ही कामयाब और फ़ायदेमंद रहने वाला। तो इस वीडियो को आप बिल्कुल ही ध्यानपूर्वक सुनें और बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गंवाए हुए मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। इससे पहले मैं बता दूं कि सरकारी अलर्ट जेबी सर चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप अगर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आप अगर सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो मेरा वीडियो आप लोग तक नहीं पहुंचेगी। तो सब्सक्राइब बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं, आप कर लाइक कमेंट भी करना ना भूलें। आज मेरी थोड़ी सी तबीयत थोड़ी ढीली है, फिर भी मुझे वीडियो बनाना मैं ज़रूरी समझा, क्योंकि आप लोगों का जीवन का सवाल है, ज़िंदगी का सवाल है। क्योंकि मैं अगर वीडियो नहीं बनाऊंगा तो आप लोगों को पता तो चलेगा ही, पर बहुत लोग ऐसे हैं जो इस वीडियो को इंतज़ार करते हैं। तो मैं इसीलिए मेरा तबीयत ख़राब होने के बावजूद भी मैं आप लोग के बीच वीडियो लेकर आ रहा हूँ। तो आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखें तो आप लोग को ज़्यादा समझ आएगी। फॉर्म भरने के लिए ज़्यादा पूछताछ करने की ज़रूरत नहीं है। अपने दोस्तों से पूछते चलते हैं कि इस फॉर्म में क्या लगेगा, कैसे भरना है, कैसे भरना है, मैं उसका भी फॉर्म वीडियो बना दूंगा, पर अभी मैं वो वीडियो नहीं लेकर आया हूँ। अभी सिर्फ मैं बताऊंगा कि डॉक्यूमेंट क्या लगेंगे। मैं पहले भी ये बात बता चुका हूँ, तो आप लोग ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखें। तो आपको सबसे पहली बात है कि ये फॉर्म 20 फरवरी 2023 से स्टार्ट कर दी गई है। ये बीएड में एडमिशन के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम पड़ता है, बीएड का फॉर्म भराता है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। जी हाँ, इंटर वालों के लिए ये नहीं है, सिर्फ ग्रेजुएशन जो पास कर गए हैं उनके लिए ये फॉर्म आया है। जो टीचर बनना चाहते हैं, आगे अपना भविष्य को सुधारना चाहते हैं, जो टीचर बनने के शौकीन हैं, उसके लिए ये वीडियो है। तो टीचर बनने, बनना है तो सबसे पहला कदम है कि बीएड का entrance एग्ज़ाम दें, इसमें पास करें, फिर आपका एडमिशन होगा, तो आप ही आपका टीचर बनने का पहला कदम रखने का रख सकते हैं। ठीक है, तो मैं आपको बता देता हूं कि इस फॉर्म का स्टार्ट डेट 20 फरवरी 2023 से स्टार्ट कर दी गई है और ये, ये इसका लास्ट डेट जो रखा गया है 15 मार्च 2023 रखी गई है। मतलब आपके पास पूरा पूरा 25 दिन का समय है, 25 से 26 दिन का आप लोगों के पास समय है।
इस फॉर्म भरने के लिए। तो आप लोग लास्ट डेट का इंतज़ार नहीं करेंगे, क्योंकि लास्ट में फॉर्म का साइट थोड़ा स्लो हो जाता है। अभी हाल फिलहाल में जो फॉर्म भरा रही है उसके बारे में आप जानते होंगे, एमटीएस का फॉर्म भरा रहा है, उसकी साइट करीब करीब दिन में खुलता ही नहीं है। उसकी साइट रात के एक से दो बजे फॉर्म होता है, फॉर्म भराता है तो जग के फॉर्म भरना पड़ता है। इसलिए आप लोग वेट ना करें और फॉर्म को ज़रूर से ज़रूर भरें और पहले ही भर दें, डेट ख़त्म होने के पाँच दिन पहले ही आप लोग फॉर्म भर दें, क्योंकि मैं जानता हूँ हर किसी के पास पैसे की कमी होती है। फॉर्म भरना स्टूडेंट स्टूडेंट लाइफ में पैसों की बहुत ही दिक्कत होती है, मैं जानता हूँ, मैं भी एक स्टूडेंट रह चुका हूँ और अभी भी हूँ मैं, तो मैं समझ सकता हूँ कि पैसों की दिक्कत के चलते आप लोग फॉर्म को लेट भरते हैं। तो इतना भी लेट ना कर दें कि आप फॉर्म भरने से ही वंचित हो जाएं। तो पाँच दिन पहले ही आप लोग फॉर्म को भर दें तो अच्छी रहेगी, ठीक है। और इसका जो डेट है पंद्रह मार्च 2023 तक रखा गया है। और एडिटिंग का समय जो है, जब आप लोग फॉर्म भरते हैं और फी नहीं भरते हैं और एडिटिंग करने का एक दिन और टाइम रखा गया है, सोलह फरवरी, सोलह मार्च से बीस मार्च तक रखा गया है इसका एडिटिंग का टाइम, ठीक है। और इसका जो एग्जाम एग्जाम डेट है मैं उसकी भी बात कर लेता हूँ। इसका एग्ज़ाम डेट भी फिक्स कर दी गई है, वो अभी ही फिक्स कर दी गई है। इसका एग्ज़ाम डेट आपको आठ आठ अप्रैल 2023 को ये फॉर्म का एग्ज़ाम होगा, entrance एग्ज़ाम दी जाएगी। आठ अप्रैल 2023 को ये एग्ज़ाम होगा। हाँ, मैं इसकी फ़ीस के बारे में बता दूं, जो मैं पहले ही कह चुका हूं कि स्टूडेंट लाइफ में थोड़ी पैसों की कमी होती है और इसकी फ़ीस भी बहुत ही कुछ ज़्यादा है, मतलब बहुत ही ज़्यादा है स्टूडेंट लाइफ के लिए। इसका जो जनरल कास्ट के लोग हैं उनके लिए एक हज़ार रुपये फ़ीस रखी गई है और E B C, B C, E W S और वुमेन दिव्यांग वाले छात्रों के लिए साढ़े सात सौ रुपये रखी गई है। मतलब जनरल वालों के एक हज़ार रुपया और ई बी सी में जो आते हैं, बी सी में जो आते हैं, ई डब्ल्यू एस में जो आते हैं, मतलब ई बी सी का मतलब होता है, आप लोग नहीं समझे मैं बता देता हूँ, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लोग आते हैं और बी सी में पिछड़ा वर्ग के लोग आते हैं। और E W S general caste में ही जो ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट बना चुके हैं उनके लिए है। और लड़की वोमेन दिव्यांग मतलब विकलांग लोगों के लिए साढ़े सात सौ रुपये रखी गई है। और एस सी एस टी में जो आते हैं उनको पाँच सौ रुपया फीस देना होगा। ये सारे पेमेंट ऑनलाइन कर दी जाएगी, ऑनलाइन के थ्रू आपको कटवाना है। इसमें एज लिमिट का कोई लिमिटेशन नहीं है, कभी आप फॉर्म भर सकते हैं, इसमें एज लिमिट नहीं रहती, ठीक है। अब इसमें जो डॉक्यूमेंट लेंगे मैं उसके बारे में बता देता हूँ, क्योंकि मैं वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहता। एक वीडियो और मैं लेकर आऊँगा जिसे फॉर्म भरने के तरीके बता, ठीक है। सॉरी, आजकल आज मेरा तबीयत ठीक नहीं, इसके वजह से मैं थोड़ा सा आवाज़ थोड़ा सा चेंज हो जाता है कभी-कभी। तो इसमें जो डॉक्यूमेंट लेंगे उसमें टेंथ का मार्कशीट सबसे फर्स्ट नंबर का है। हाँ, और आप लोग फॉर्म जो भरते हैं वो टेंथ का मार्कशीट से ही देखकर भरिएगा, स्पेलिंग वगैरह मिस्टेक ना हो, ठीक है। तो टेंथ का मार्कशीट बहुत ज़रूरी है, पहले ही टेंथ का मार्कशीट देना ज़रूरी है। ट्वेल्थ का ही मार्कशीट आप लोग को देना होगा और ग्रेजुएशन लेवल का थर्ड ईयर का मार्कशीट देना होगा, फाइनल ईयर का मार्कशीट आप लोग को देना होगा, अपलोड करना होगा, ऐसे देना नहीं, अपलोड करना है। और आधार कार्ड जो आईडी कार्ड के रूप में आजकल प्रचलित में है, आधार कार्ड देना होगा। आवासीय सर्टिफिकेट चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, जो जिनको मतलब, हम्म, हम्म, छूट का फ़ायदा लेना है उनको कास्ट सर्टिफिकेट देना होगा, इनकम सर्टिफिकेट भी आपको देना होगा, mobile number, email ID, bank account number, latest photo, photo latest का खींचा हुआ होना चाहिए और सिग्नेचर, और दिव्यांग जो हैं उनके लिए दिव्यांग का सर्टिफिकेट भी होना ज़रूरी है। और जो पीजी कर गए हैं वो फार्म भर रहे हैं तो पीजी का मार्कशीट देना होगा। ये अच्छा है कि ऐसा लगता है कि आप लोग मेरा वीडियो के माध्यम से समझ, समझ चुके होंगे कि इसमें कैसे कैसे डॉक्यूमेंट देना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट देना है और कौन कौन फार्म भर सकते हैं और कितना फीस आप लोगों को लगेगा, ये आप लोग समझ गए होंगे। चलिए, आज मेरा तबीयत ठीक नहीं, इसलिए मैं वीडियो को थोड़ा शॉर्ट कर दिया हूँ, इसलिए आज के लिए इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।